एक सांदार बैक्तित्त के मालिक कैसे बनी एक बार लेखिका एक कमेडियन के शो में गई वहां उन्होंने देखा कि वो कमेडियन बेहद उसाह के साथ अपने दर्सकों से गुल मिल रहा था और लोग भी काफे पसंद कर रहे थे लेखिका ने जब उसके स्क्रिप्ट देखी तो यह पाया कि उसके स्क्रिप्ट काफी ओसत थी यही से लेखिका को समझ आया कि इस बात का कोई फर्क नहीं पढ़ता कि आप क्या कहते हैं बलकि फर्क इस बात से पढ़ता है कि आप अपनी बात हमारे दिमाग में अक्सर यह सव decoration आता है कि जब भी हम किसी से मिलें तो उ हया कावा, हया कावा एक अमेरकी रेलवे स्टेशन पर बैठा था, ये बात दूसरे विश्व युद्ध की है, जब जापान ने अमेरिका पर हमला बोल दिया था, हया कावा जिस प्लेटफॉर्म पर था, उस प्लेटफॉर्म पर एक अमेरिकी दमपत्ती अपने बच्चों के साथ थे वो दमपत्ती और उनके बच्चे हया कावा को जापानी होने के कारण संदेहास्पद नजरों से देख रहे थे हया कावा ये देखकर थोड़ा ऐसा है तो हुआ लेकिन उसने ठान लिया था कि वो इन लोगों से बात करके रहेगा हया कावा उस दमपत्ती के पास गया और बोला इस ठंड में बच्चों के साथ सफर करना कितना मुश्किल होता होगा न इसके जवाब में बच्चों के पिता ने केवल हां में गर्दन ही लाई हया कावा ने उनसे आगे पूछा कि आपके बच्चे उम्र के हिसाब से थोड़े بड़े और मजबूत नजरा रहे ह ये सुनकर वो व्यक्ति थोड़ा मुस्कुराने लगा हया कावा ने थोड़ी देर और इस परकार की बाते जारी रखी थोड़ी देर बाद जब माहौल थोड़ा सामान हुआ तब उस अमेरिकी व्यक्ति ने हया कावा से पूछा कि तुम्हें क्या लगता है क्या जापानी सेना अमेरिका को युद्ध में हरा देगी जवाब में हया कावा ने कहा कि मुझे समझ नहीं आता कि जापानी सेना बिना किसी संसादन के कैसे ताकतवर और दोगिक राष्ट अमेरिका को हरा सकता है उस व्यक्ति ने कहा मुझे उमीद है कि इस समय तुम्हारे घर का कोई वेक्ति जापान में मौजूद नहीं है इस जवाब में हया कावा ने कहा कि मेरे माता पिता अभी भी जापान में ही है और मेरी उनसे बात भी नहीं हो पाती अमेरीकी दमपत्ती को हया कावा की ये बात सुनकर उसके मन में दया का भाव जाग उठा और थोड़ी दिर बाद उन्होंने हया कावा को अपने घर खाने के लिए आमंतरित किया तो देखा आपने कैसे हया कावा ने उन लोगों को प्रभावित किया जो कुछ समय पहले तक उसे बहुत बड़ा दुस्वन मान रहे थे अगर हया कावा अपनी बात को किसी और तरीके से कहता तो संभव था कि वो दमपत्ती उसके साथ वहस करने लगते इसी घर्णा से मिलती है हमें हमारी ग्यराहमी तकनीक जो ये कहती है कि जब हम किसी भी वेक्ति से बात करें तो हमें पूरे उल्लास के साथ बात करनी चाहिए इसके अलावा हमें इस बात पर भी ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए कि हम क्या बात करने वाले हैं क्योंकि 80% से भी अधिक बार फर्क सिर्फ इस बात का पढ़ता है कि आप बात कैसे करते हैं तो इसे के साथ समरी ये समापत होती है मिलते हैं अगले सीरीज में तब तक के लिए धन्यवाद